देखिए दोस्तों ये कट आफ हो गया नमस्कार दोस्तों मैं हूं जितेन सिंग राजपूत और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल राजपूत टेक्निकल दोस्तों आज किस वीडियो में हम आपको वैक्स हीटर की रिपेरिंग बताएंगे तो चलिए वीडियो चुरू यूज़ करती हैं तो यह जो वैक्स हीटर मशीन है यह हीट नहीं हो रही है आपको हम इसे चेक करके दिखाते हैं सीरीज में देखिए यह हमने इसे ओन किया लेकिन यह बिल्कुल भी बल्लो नहीं कर रहा है यह वर्क नहीं कर रही है तो हम इसे खोलेंगे और देखिए इसमें कहां से प्रावलम आ रही है तो देखिए दोस्तों इसके नीचे यहां पे एक कैप लगी हुई है और इसमें यहां पे ए हमने इसके नट निकाल लिए हैं अब इसे हम ओपन करके आपको दिखाते हैं इसको आफ कर देती है देखे दोस्तों इसमें यहां पर एक थर्मोस्टेट लगा हुआ है यह आप देख पा रहे होंगे 85 डिग्री सेंटिग्रेट टेंपरेचर वाला यह थर्मोस्टेट है देखे आपको दिखाते हैं पास से और दोस्तों इसमें यह ओन आफ स्विच है और एक यहां पर एलेमेंट है हीटिंग कोई लगी हुई है और यह मेंसलीड बस इतनी चीजें इसमें रहती हैं तो हम इसे चेक कर लेते हैं इसमें यह हीटिंग कोईल खराब है यह थर्मोस्टेट खराब है यह मेंसलीड यह स्विच किसमें प्रॉलम है तो हम इसे चेक कर लेते हैं दोस्त सबसे पहले हम आपको इसकी जो हिटिंग क्वाइल है यहां पे जो हिटिंग element लगा हुआ है यह क्वाइल इससे चेक कर लेते हैं जो हिटिंग element है इसका जो connection है वो एक thermostat के इस point पे लगा है और जो on off switch है उसके center वाले पे लगा है तो हम इन दोनों point ओ पर यहां चेक कर लेते इसे एक point तो हम यहां पर रखेंगे और एक हम यहां पर रखते हैं देखिए element हमारा सही काम कर रहा है यह हमारा जो bulb है glow कर रहा है element सही है thermostate को भी check कर लेते हैं इन दोनों के point पर हम रखेंगे देखिए thermostate भी हमारा साइए बल गुलू कर रहा है अब on of search को भी check कर लेते हैं तो on of search को हम पहले on कर लेते हैं यह हमने on of search को on कर लिया है अब on of search का जो beach वाला point है और यह जो right side वाला point है यह आपस में connect होता है जब हम इसे on करते हैं इनको हम चेक कर लेते हैं देखिए दोस्तों ये on off switch भी हमारा ठीक है अब दोस्तों इसकी main squad इसमें हो सकता है इसमें problem हो इसे भी हम चेक कर लेते हैं तो जो main squad है इसका connection यहां से देखिए एक wire तो यहां से निकल के ये thermostat में लगा हुआ है और दूसरा वाला जो wire on off switch के ये right side वाले point में लगा हुआ है तो इसे भी हम चेक कर लेते हैं तो एक point हम यहां रख लेते हैं और एक हम यहां चेक करके देखते हैं देखिए यहां पे भी इसकी connectivity नहीं आ रही यहां पे भी देख लेते हैं देखिए यहां पे भी नहीं आ रही इस वाले point से भी देख लेते हैं देखिए यहां पे भी नहीं connect है यह यहां पे भी यह नहीं बता रहा है इसका मदलब इसकी main squad में problem है तो देखिए दोस्तों इसको हम physically एक बार देख लेते हैं देखी कई बार क्या होता है यहां से यह खराब हो जाती है तो इसको हम यहां से cut करके और इसमें दूसरा हम इस टाइप से two pin plug यह लगा के इसको हम okay कर सकते हैं अजरबाइस इसकी lead इंटरनल खराब हो सकती तो फूरी record को फिर हमें change करना होगा जैसे अभी इसमें देखिए दोस्तों ऐसा लग रहा है यहां से यह शौट हो गई है देखिए दोस्तों आपको पास से दिखाते हैं यह शौट हो गई है यहां से देखिए यही इसकी problem है तो जोइंट कर देंगे इस तरह से इसको पट कर लेना है और इसको अच्छे से छिलके हम दोनों wire को यहां पर जोइंट कर देते हैं फिर आपको बताते हैं हमने इने अच्छे से जोइंट करके tapping कर दी है आप चाहें तो इनमें sleeve लगा के भी इसे okay कर सकते हैं तो दोस्तों अब यह चालू हुआ है कि नहीं यह बताने से पहले हम आपको इसकी पहले एक पुरा कैसे क्या इसमें connection है और इसकी क्या working होती है वो बता देते हैं फिर आपको इसे check करके बताते हैं तो दोस्तों आपसे एक request है कि आप हमारे यदि वीडियो पसंद आया तो इसे like करें शेयर कर ले यह जो supply lead है यह इसके connection कैसे क्या होते हैं दिखिए एक जो इसका connection है वो on off switch के यह right side वाले point पे यहां पे connect होता है एक wire और जो दूधरा वाला wire है वो देखिए यहां से निकल के आता है और यह जो thermostat है उसके एक स्रेय पे connect होता है वो thermostat से यहां से एक wire निकल के जो hitting element है coil है coil के x-ray पे जाता है और coil का जो दूसरा सिरा है वो जो on off switch है उसके बीच वाले point पे connect होता है यह जो on off switch है यह with indicator है इंडिकेटर के साथ में है तो indicator के लिए connection कैसा क्या होता है कि यह जो thermostat है इसके इस वाले point से देखिए यहां से एक wire जो on off switch है उसके यह left वाले point पे यहा यह दोनों जो point है यह आपस में short हो जाते हैं और इनका contact जो on off switch जो indicator लगा हुआ है इसमें indicator के एक सिरे पे यहां से जब यह short हो जाते तो यहां से पत्ति के थूरू एक सिरे पर indicator के supply मिलती है और दूसरे सिरे पर जो supply याने एक सिरे से face मिलता है दूसरे सिरे से उसको neutral मिलत और इसमें इंडिकेटर में नियोन वल्ब होता है जिसके बीच में एक 1 मेगाओं का एक रेजिस्टर भी लगा होता है जिससे वो नियोन वल्ब ग्लो करता है तो दोस्तों जब हम यह से सप्लाई देते हैं तो क्या होता है यह सप्लाई है जब हम यह से ओन करते हैं तो सप्ला यहां से फेज जा रहा है तो दूतरा नीटरल सबस यहां से जो अनौफ स्विच है उसके थुरू यहां से ऐसे जाता है तो इस तरह से यह हीटिंग एलिमेंट हमारा हीट होता है और यहां पर देकल Cris का और यहां पर इसकी बॉड़ी से अटेज रहता है यहां से निकल चुका है तो हमें किसी तरह से से यहां पर इससे connect करना होगा तो अब दोस्तों देखिए अब इसे हम आपको चेक करके दिखाते हैं यह चालू हुआ है कि नहीं तो हम पहले से off कर देते हैं अब यह जो टूपीन है इसको हम सीरीज में लगा देते हैं अब इसे हम यहां से on करते हैं अब यह स्विच को हम on कर लेते हैं देखिए दोस्तों यह हमारा element चालू हो गया है अब दोस्तों यह cut off के ऐसे होता है तो देखिए मैं आपको इस soldering iron से इसको बताता हूं किस तरह से work करता है देखिए दोस्तों यह cut off हो गया यहां जो light जल रही थी neon ball वो भी बंद हो गया और दोस्तों यह on कब होगा जब यह ठंडा हो जाएगा cool हो जाएगा तो यह वापस से on हो जाएगा तो हम यह देखिए अब इस condition में यह work नहीं करेगा थंडा होने पर काम करेगा तो हमें इसको थोड़ा सा थोड़ी देर बाद फिर आपको check करके दिखाते है देखिए दोस्तों यह वापस से on हो गया इस तरह से जब 85 degree के नीचे temperature आएगा तो यह दुबार असे on हो जाएगा और जैसी 85 degree temperature पे जाएगा तो यह वापस बंद हो जाएगा तो 85 degree temperature पे यह maintain रहेगा तो देखिए आपको एक बार और फिर से दिखाते है देखिए दोस्तों यह बंद हो गया अब यह थंडा होने पर ही चालू होगा तो उमीद जरूर करें दोस्तों इससे हमें motivation मिलता है और यदि आप पहली बार हमारे चैनल पर आये हैं तो चैनल को subscribe कर लें तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए bye thank you